स्टूडेंट के साथ न्याय हो, क्योंकि देखिए अब वो जो समय बीता है उसको तो हम वापस से नहीं ला सकते, लेकिन अब इन स्टूडेंट के साथ कैसे न्याय मिल सकता है, कैसे उनके साथ जस्टिस हो सकता है, क्या ऑप्शन क्या है?
ऑप्शन एक ही है मैम, इसके अंदर एब्सोल्युटली कुछ भी नहीं किया जा सकता। यदि एग्जामिनर जो होता है, जो इन्विजिलेटर होता है, उसको ये फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड नहीं की जाती है कि आप अपने बेसिस पे, अपने संज्ञान में लेके, अपने डिस्क्रिप्शन के ऊपर डिसाइड कर लें कि किसी रीजन से कुछ गड़बड़ी तो 40 मिनट एक्स्ट्रा दे दिए।
जी।
तो आप इन्विजिलेटर की सोचिए, यदि मैं इन्विजिलेटर हूं, मुझे वो हक नहीं दिया गया, तो I have to take the paper back, right?
hmm, Ji.
But at the same time NTA एक साल के अंदर 24 लाख बच्चों ने एग्जाम लिखा, आप ये मान लीजिए उनसे 1000 से 2000 के बीच में एप्लीकेशन फी ली जाती है, तो 240 से 300 करोड़ के आसपास फीस, एप्लीकेशन फी ली जाती है टू कंडक्ट दिस एग्जाम। तो जो इस पे खर्चा होगा थोड़ा बहुत, यदि एनटीए चाहे आज, आज वो आए बोले हाँ जिनके साथ प्रॉब्लम हुई है, हमें ये ये कंप्लेंट्स मिली है सवाई माधोपुर में, यहाँ पे जो मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ में हुआ है, इन सारे बच्चों का हम वापस पेपर लेंगे, they give them 7 days, उनका वापस पेपर लिया, रिजल्ट आना है जून के अंदर, उसके अंदर उसको रैशनलाइज किया और पब्लिश कर दिया।
जी।
इसके अलावा और इसका कोई सोल्यूशन नहीं है। और ये सारे बच्चे जो प्रॉपरली पेपर नहीं दे पाए, इनका एक साल या 2 साल खराब हुआ है, ये डिजर्व करते हैं। इनके साथ मतलब सिस्टम में वो एम्पैथी संवेदना होनी चाहिए कि हाँ, नो चाइल्ड लेफ्ट बिहाइंड बोलते हैं, तो उसी तरीके से आप ये समझ लीजिए every child should have the same right to, to be, uh, uh, to be evaluated in NEET exam.
बिल्कुल
It is very very important exam.
बिल्कुल, और खास तौर, तौर पर जब नीट जैसे एक सीरियस एग्जाम को लेकर समझ नहीं आता है कि आखिर इतनी लापरवाही कैसे यहाँ पे बरती जा सकती है। कपिल जी, आपने जिक्र किया सवाई माधोपुर का और बालोद, बालोद के दो केसेस आए हैं, ये सिर्फ दो केसेस है, दो एग्जाम्पल है, और आप कह रहे हैं कि ये हर साल होता है, सबक क्यों नहीं लिया जाता है, बार बार ये गलती क्यों होती है, किसका फेलियर है ये? और ये आपने दो केसेस का जिक्र ये इस बार किया है, और न जाने देश के ऐसे कितने सारे ऐसे केसेस होंगे रिमोट एरिया में जो अभी सामने नहीं आए होंगे।
नहीं मैम, तो ऐसा है कि, अ, अ, 2022 के अंदर यही वाली सिचुएशन गंगानगर राजस्थान में हुई थी और उस केस में बच्चों का पेपर वापस लिया था। आर्मी पब्लिक स्कूल जो गंगानगर में, उसमें एग्जैक्टली ये वाला प्रॉब्लम हुआ था।
जी।
टिपिकली होता क्या है कि हिंदी मीडियम का जिन भी बच्चों का पेपर होता है उनको बाइलिंगुअल मिलना चाहिए। बहुत सारे केसेस में उन्हें सिर्फ इंग्लिश पेपर मिल जाता है, बच्चे अटेम्प्ट नहीं कर पाते। सवाई माधोपुर में तो बच्चे कल, दे स्टॉर्म्ड आउट ऑफ, वो बाहर निकल के आ गए एग्जामिनेशन सेंटर से। आपको 5:20 से पहले बाहर निकलना अलाउड नहीं है। उन्होंने उस पेपर का फोटो लिया, उसे इंटरनेट पे डाल दिया और काफी टाइम तक कल, अ, ये भी हल्ला मचा हुआ था कि क्या पेपर लीक हो गया। एंड, uh, we were worried, यदि बच्चों को, मैं आईआईटी दिल्ली से हूँ, मेरे साल में, uh, आईआईटी का पेपर लीक हुआ था 1997 में, थैंकफुली उसके बाद नहीं हुआ है। तो, uh, we were worried कि ऐसा कुछ ना हो, तो वो नहीं हुआ था। But all of these things were going on.
लापरवाही डेफिनेटली हुई है, बट uh, मेरे हिसाब से इसको फुल प्रूफ बनाना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है। आप ये सोचिए कि साढ़े पांच हजार सेंटर, उसमें इन्विजिलेटर कम से कम दस से पंद्रह हजार है, हर जने को परफेक्ट ट्रेनिंग देना और एक्सपेक्ट करना कि वो उस प्रेशर सिचुएशन में जब सारी तरफ से लोग, everyone is very very tensed in that situation, right? मतलब कोई कुछ मांग रहा है, कोई कुछ मांग रहा है, सर ये नहीं हुआ, सर वो नहीं हुआ, तो गलतियां होना पॉसिबल है। बट इंपॉर्टेंट ये है कि जब गलती हो तो एनटीए बहुत ज्यादा इस बारे में सजग रहे, पुशबैक ना करे, नहीं हम नहीं करेंगे। क्विकली ये चीज सामने है, इसमें कुछ सोचने की बात नहीं है। एनटीए ने सवाई माधोपुर वाली सिचुएशन कल आके एक्नॉलेज कर लिया कि हाँ बच्चों को 45 मिनट पेपर लेट मिला है।